नमस्ते, मैं Parul Huma Qureshi in and as Tarla. Zee5 पर ये मूवी रिलीज हुई है 7 जुलाई को। tarla dalal एक फूड राइटर, एक बुक ऑथर व टीवी शेफ रही हैं, जिन्होंने करीब 100 किताबें लिखी हैं, जिसकी 10 मिलियन कॉपीज बिकी हैं। 25 से ज़्यादा मैगजीन्स में उनकी रेसिपी छपी हैं। करीब 120 मिलियन भारतीय घरों में उनकी रेसिपीज ट्राई की गई हैं और उनके 2 कुकरी शो आए हैं टीवी पर, जिन्हें मुझे लगता है सभी ने कभी ना कभी ज़रूर देखा होगा। 1936 में जन्मी tarla dalal 1966 से लेकर 2013 तक काम करती रही और इस दौरान उन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी, बहुत सारे शो किए इंडिया में भी और बाहर भी। और 2013 में हार्ट अटैक की वजह से वो इस दुनिया को अलविदा कह गई। सोचिए, ऐसी प्रेरणादायी शख्सियत के ऊपर अगर फिल्म बने तो वो कैसी होनी चाहिए। वो फिल्म जैसी होनी चाहिए, तरला फिल्म बिल्कुल भी वैसी नहीं है। फिल्म की कहानी शुरू होती है तरला के ग्रेजुएशन ख़त्म करने से, जब उसकी शादी की बात चलती है और वो अपने होने वाले पति से कहती है कि मुझे आपसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मैं अपनी ज़िंदगी में कुछ करना चाहती हूँ। क्या करना चाहती हूँ वो मुझे अभी नहीं मालूम है। उनके पति कहते हैं कि आपको जब भी ज़िंदगी में ये पता लगे कि आपको क्या करना है, आप करिएगा, मैं आपका साथ दूंगा। शादी हो जाती है, 3 बच्चे हो जाते हैं और तरला अपनी फैमिली में रम जाती है। एक दिन वो अपने पति को नॉनवेज खाते हुए देख लेती है और उन्हें वो नॉनवेज खाने से तो नहीं रोकती हैं, हालांकि वो प्योर वेजिटेरियन होती हैं, तो वो नॉनवेज खाने का वेज एडप्शन घर में बनाती हैं और इस तरीके से पहले मोहल्ले में उनकी खाना पसंद किया जाता है। फिर वो कुकिंग की क्लासेस देने लगती हैं, उसके बाद टीवी पर आने लगती हैं, किताबें लिखती हैं, फेमस होने लगती हैं। उनके पति ऑफ एंड ऑन उनकी सहयोग करते रहते हैं। कभी-कभी उनका असहयोग आंदोलन, अनकहा असहयोग आंदोलन भी शुरू होता है। फिल्म में बहुत सारी चीज़ें थी जो सोसाइटी में अवेयरनेस के लिए फिल्म के जो निर्देशक हैं वो दे सकते थे, लेकिन वो नहीं दे पाए हैं। अगर एक्टिंग की बात करें तो huma qureshi बहुत ही कंफ्यूज रही हैं अपनी एक्टिंग में। वो ऐसा लगता है सच में ही डायरेक्टर की एक्टर हैं कि अगर डायरेक्टर अच्छा होगा तो वो अच्छा काम करेंगे और अगर डायरेक्टर अच्छा नहीं होगा तो वो शायद उतना अच्छा काम नहीं कर पाएंगी। उनकी पुरानी फिल्मों को देखकर तो यही लगता है। इस फिल्म में उनका कैरेक्टर एक सीन में कुछ अलग है और दूसरे सीन में कुछ अलग है। वो पूरी तरीके से पात्र में उतर नहीं पाई हैं। उनके पति के रोल में sharib hashmi कुछ अच्छा नहीं कर पाए। लास्ट में आके पूर्णेंदु भट्टाचार्य बताते हैं कि एक्टिंग क्या होती है, लेकिन उनका एक ही सीन है। पूरी फिल्म में भारती आचरेकर जब जब स्क्रीन पर आती हैं तो पता चलता है कि एक्टिंग क्या होती है। बहुत अच्छा लगता है जब वो आती हैं। पीयूष गुप्ता की डायरेक्शन जो है बहुत कमज़ोर है, बहुत लचर है। फिल्म की कहानी बहुत रोक के लिखी गई है और कलम को रोक के लिखने वाली कहानी कभी भी आपको प्रभावित नहीं करती है। स्क्रीन प्ले बहुत ही लचर है। 1.5-1.5 मिनट के जो सीन है उनके अंदर भी 30 सेकंड का डायलॉग है और 1.5 मिनट तक कोई एक्टिविटी भी नहीं है। इतना टाइम में तो एक पूरी फिल्म की स्टोरी कही जा सकती है। इसीलिए ये फिल्म इतनी ज़्यादा स्लो है। tarla dalal की पूरी कहानी भी ये फिल्म नहीं कहती है। उनके जो स्टार्टिंग की उनकी जर्नी है वो ही आधी से ज़्यादा फिल्म में है और उसके बाद जब वो सफल होती हैं उसके बाद में बहुत कुछ है उनकी ज़िंदगी में जो बताया जाना चाहिए था और दिखाया जाना चाहिए था, नहीं दिखाया गया है। आपको ये फिल्म लेकिन फिर भी क्यों देखनी चाहिए? पता नहीं। इस फिल्म से आप क्या ले जा सकते हैं? एक पुरुष जब पति होता है या एक पुरुष और एक पति एक ही महिला के बारे में अलग-अलग विचार कैसे रख सकते हैं? पुरुष पति होकर टिपिकल हस्बैंड क्यों हो जाते हैं? लेकिन इसके लिए भी आपको ये फिल्म देखने की क्या ज़रूरत है? इसके लिए बहुत सारी जगह हैं जहां आप ये डिबेट कर सकते हैं। तो Popcorn Talkies की तरफ से तरला को 1.5 स्टार। नेक्स्ट ही मिलते हैं जल्दी से एक अच्छे से रिव्यू में। मैं भी उम्मीद करती हूँ कि जल्दी से हम अच्छी कोई फिल्म की रिव्यू आपके लिए लेके आएंगे। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्ते।